दोस्तों, सेल्फ हेल्प की दुनिया में हजारों किताबें लिखी जा चुकी हैं, जिनमें से कुछ को कल्ट स्टेटस भी हासिल है, जैसे कि how to win friends and influence people, think and grow rich, rich dad poor dad, the compound effect, and the list is endless. ये सब बेहतरीन किताबें हैं and I have read them all. लेकिन recently I came across an absolute masterpiece जो शायद इन किताबों को भरपूर टक्कर दे सके, and that book is the untethered soul. Self help के जॉनरा में मैंने इससे यूनिक और आउटरेजियस किताब नहीं पढ़ी। इस किताब में कुछ ऐसी बातें हैं which are actually ground breaking. So आज की वीडियो में हम इसी बुक को डिस्कस करेंगे। मेरे साथ बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकॉन दबाना मत भूलिए। Let's be back. Welcome back. ये किताब आपकी रूह, आपकी सोच, आपके इनर सेल्फ के बारे में है। It will help you find peace, happiness and the unlimited energy that you possess. इस बुक का मेन एसेंस ये है कि इंसान को बाहर देखने के बजाय सबसे पहले अपने आप से रिलेशनशिप डेवलप करना चाहिए। You need to find your true self. और ऐसा करने के लिए सबसे पहले आपकी जो अंदर की आवाज है, अंदर की जो रूह है, उसको ऑब्जर्व करना सीखना है, उसको अपने से अलहदा करना है, अनटैंगल करना है। इस आवाज को Michael Singer इनर रूममेट कहते हैं and usually it is a source of negative energy. ये आवाज हर वक्त नॉन स्टॉप आपसे बातें करती रहती है। इसका एक छोटा सा लिटमस टेस्ट करते हैं। Let's be quiet for the next few seconds और आपने सुनना है कि आपका जहन आपसे क्या कह रहा है। सुना दोस्तों आपने, there was someone speaking inside you. These voices will continue to tell you what to do and what not to do. मजे की बात यह है कि जब तक आप इस आवाज को पहचानेंगे नहीं तो आपको लगेगा ये आप ही हैं जो बात कर रहे हैं, जबकि ऐसा नहीं है। It will feel like it's you who is speaking, but that's not the case. हमारी जिंदगी में ज्यादातर मसाइल के पीछे इस आवाज का ही हाथ है। किसी की कामयाबी देखी तो ये आवाज आपको कहेगी इससे जेलस हो जा। किसी की अच्छी गाड़ी देखी तो ये आवाज कहेगी कि अब तुझे भी इससे अच्छी गाड़ी लेनी है, चाहे कर्ज उठा के ले। सारी दुनिया में कोरोना फैल रहा है, अब ये तुझे भी हो जाएगा, लिहाजा घर में छुप के बैठ जा। किसी दूसरे की बीवी को देख के ये आवाज आपको कहेगी कि काश मेरी बेगम भी ऐसी होती। Your inner voice is behind all this jealousy, envy and fear. इसको कंट्रोल करने का तरीका यह है कि आपने इस आवाज को आइडेंटिफाई करना है और अपने से अलग समझना है। It is not you who is jealous, but the inner roommate inside you. So you need to tame it accordingly.
You are ready to grow when you finally realize that the I who is always talking inside will never be content. एक और बहुत ही पावरफुल कॉन्सेप्ट जिसके बारे में ये बुक बात करती है वो है कॉन्शियसनेस, यानी कि शऊर। अगर मैं आपसे पूछूं कि आप कौन हैं तो ज्यादातर लोग अपना नाम बताएंगे, अपना प्रोफेशन बताएंगे या उनके जो शौक है उनके बारे में ब्रीफ करेंगे, जैसे कि मेरा नाम आयशा है या महविश है या अली है। लेकिन दोस्तों, मेरा या आपका नाम तो सिर्फ एक लेबल है। हमारे साथ जो कुछ भी जिंदगी में हुआ वो तो हमारा एक्सपीरियंस है, हमारे माँ-बाप तो हमारी एसोसिएशन है। इन सब में मैं कहाँ हूं? WHO AM I? इसका बेहतरीन जवाब है I am my consciousness. मैं मेरा शऊर हूं। I am the one who is aware. I am the one who sees. मैं वो हूं जो देख सकता हूं, सोच सकता हूं, समझ सकता हूं। यही मेरी पहचान है। एक इंसान की सबसे बड़ी पहचान उसकी कॉन्शियसनेस है। इस शऊर को अक्सर औकात सोल या रूह भी कहा जाता है। अगर आप इस कॉन्सेप्ट को समझ के दुनिया को देखना शुरू कर देंगे, you will start living a blissful life. Inner energy के हवाले से भी क्या कमाल बात की है Michael Singer ने। वो लिखते हैं कि किसी भी शख्स के अंदर बेतहाशा इनर एनर्जी मौजूद होती है, but they don't know how to use it. जब भी आपके जहन में कोई नेगेटिव थॉट आती है तो आप उसको इग्नोर करने के लिए एक ओपोजिंग एनर्जी लगाते हैं। All of our cognitive processes, जैसे कि controlling thoughts, holding on to thoughts, recalling thoughts, generating emotions, controlling emotions, require tremendous expenditure of energy. यही वजह है कि अक्सर औकात हम लोग बिल्कुल ड्रेन्ड फील करते हैं, जैसे कि एनर्जी मौजूद ही ना हो। अब जरा उस वक्त को रिकॉल करें जब आपको पहली दफा प्यार हुआ था या आप अपनी पहली डेट पर गए थे। क्या एनर्जी थी, ना भूख ना नींद, लेकिन उसके बावजूद you were flying, full of vivacity and strength. इससे यह बात साबित होती है कि सारी गेम ही इनर एनर्जी की है। If you are always inspired and filled with energy, then every minute of every day becomes an exciting experience. अब सवाल ये आता है कि how to keep this free flow of energy going and moving all the time. तो इसका रास्ता दोस्तों जाता है हमारे दिल यानी कि हमारे हार्ट से। If you keep your heart open, it will lead to waves of uplifting energy. अगर आपका दिल बड़ा होगा, आप शेर दिल होंगे, तो हमेशा you will carry that energy which will attract people towards you. Not only people, you will attract happiness and success in life. Another key to mental health is to liberate ourselves from forces which hold us back. हर वक्त हम लोग एक डर की कैफियत में रहते हैं कि लोग क्या सोचेंगे। इसी कंफ्यूजन में सारी उम्र गुजर जाती है, जबकि होना यह चाहिए कि हम अपनी जिंदगी प्रॉब्लम सॉल्विंग और इंसानियत की खिदमत में गुजारें। ऐसा करने से ही we'll find true happiness in life. लेकिन दोस्तों यहां पर एक बात आपने हमेशा याद रखनी है, that liberation and freedom will not be pain free. इसी दर्द से जीत के you will excel in life.
इसके अलावा और भी बहुत सी डीप और प्रोफाउंड बातें इस किताब में मौजूद हैं, जैसे कि death teaches us unique lessons. हम मौत से बहुत कुछ सीख सकते हैं because it will help us to plan our life accordingly. इसके अलावा एक और बात वो कहते हैं जो बहुत ही सिंपल है, और वो ये कि learn never to worry in life. अगर आप जिंदगी में परेशानी नहीं लेंगे, उस दिन को उस दिन के हिसाब से गुजारेंगे, फ्यूचर के बारे में परेशान नहीं होंगे, अपने दिल को बड़ा रखेंगे, अपने आप को पहचान जाएंगे, then you will live a blissful life. अब दोस्तों, कहने में ये बातें बहुत ज़बरदस्त, बहुत सेक्सी, बहुत चार्मिंग और बहुत ही ईजी लगती हैं, लेकिन प्रैग्मेटिकली और प्रैक्टिकली अगर देखा जाए तो they are very difficult to achieve. किस तरह इंसान वरी ना करे, किस तरह इंसान ओवर थिंक ना करे। लेकिन एक चीज इसमें बहुत ही इंटरेस्टिंग है, वो ये कि it talks about your inner self, your identity. अक्सर लोग मुझसे इमोशनल इंटेलिजेंस के हवाले से भी सवाल करते हैं कि ये क्या है। तो बाबाए इमोशनल इंटेलिजेंस यानी कि डैनियल गोलमैन के हिसाब से इसका सबसे पहला मेजर कंपोनेंट है सेल्फ अवेयरनेस, यानी कि अपने आप के बारे में आगही। अगर आपको अपने आप के बारे में पता लग गया, अपनी आगही हो गई, तो आपका बेड़ा पार है। लेकिन अक्सर लोग इस घनचक्कर में फंस के भी रह जाते हैं और इवेंचुअली कहते हैं है आगही अजाब इस आगही के बाद। That's it for today.